प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस video के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया video पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
प्रभु ने इस तरह से एक और जो मौका दिया है उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। आ, शास्त्री जगवीर ने इस बात को याद दिलाया कि लास्ट टाइम मैंने एक प्रश्न के साथ क्लास क्लोज किया था। प्रश्न ये था, जो यदि आज यहाँ पर कोई है जिसने मेरा प्रश्न नहीं सुना तो मैं चाहता हूँ कि वे भी समझ लें। प्रश्न यह था, पिछले दिनों मुझे अचानक व्हाट्सएप पर एक वीडियो कॉल आया। वीडियो कॉल वैसे भी मैं पसंद नहीं करता, बस अपने बच्चों से वीडियो कॉल आता है। आ, उसके अलावा जनरली बिना मेरी अनुमति के किसी को भी वीडियो कॉल करने की परमिशन नहीं है। भाई रंजीत इसे पचास बार याद दिला चुके हैं, लेकिन अचानक एक वीडियो कॉल आया, वो भी एक अज्ञात अज्ञात नंबर से जो मेरे मोबाइल पर रिकॉर्ड नहीं है। मैंने उसको अटेंड नहीं किया। याद रखें, 21वीं शताब्दी में समाज के कुछ कायदे कानून हैं, उनमें से एक कायदा प्राइवेसी का है। आप एकदम से जाके किसी की छाती पे कूद नहीं सकते हैं और किसी अज्ञात व्यक्ति को वीडियो कॉल करना बिल्कुल वैसी ही बात है कि मान न मान मैं तेरा मेहमान। तो मैंने वीडियो कॉल अटेंड नहीं किया। दस मिनट में उस भाई का मैसेज आ गया, हेलो, व्हाट्सएप पे। मैंने पूछा कि आप कौन हैं, आपका नाम क्या है? फटाक से उनका जवाब आया, परसों हैदराबाद में एक कॉन्फ्रेंस में हमारी मुलाकात हुई थी, उसके बाद से मैं आपसे बात करना चाहता था। मैंने जैसा पिछले हफ्ते बताया, मैं जिंदगी में कभी हैदराबाद नहीं गया हूँ और ये भाई साहब परसों मुझसे बात कर गए।
इसका क्या उद्देश्य है? आगे का मैं बताता हूं। मैंने लिखा कि प्रिय भाई, मैं हैदराबाद जिंदगी में कभी नहीं गया। फटाक से उनका जवाब आया, अच्छा अच्छा ऐसा है, आ, आपका नाम क्या है, आप कहाँ रहते हैं, आप क्या काम करते हैं। ये कॉल मुझे क्यों आया? और इस भाई ने, मैं मान के चल रहा हूं कि भाई है, आ, इस भाई ने क्यों मुझे इस तरह से झूठा संदेश भेजा कि आ, पिछले परसों ही हमारी मुलाकात हुई है, और सबसे बड़ी बात, वीडियो कॉल क्यों किया? एक अज्ञान व्यक्ति को वीडियो कॉल क्यों किया? आप होटल जाते हैं, आपके चारों तरफ टेबल पर लोग बैठकर खाना खाते हैं, आप जबरदस्ती किसी की टेबल पर बैठकर उसी के बर्तन से खाना आरंभ कर देंगे क्या? जी नहीं। समाज की कुछ मर्यादाएं हैं, समाज में कुछ चीजें वर्जित हैं। क्यों इस अज्ञात व्यक्ति ने मुझे वीडियो कॉल किया? उसका क्या लक्ष्य था? मैं ये बात याद दिलाना चाहता हूं कि हम में से ज्यादातर लोग ऐसे उल्लू के पट्टे हैं कि इस तरह से कोई कॉल आता है तो हम जो है पहले से दस पन्ने का अपने बारे में इंट्रोडक्शन तैयार रखा है, वो पूरा भेज देते हैं कि मैं जॉनसन फिलिप हूं, शादीशुदा हूं, दो बच्चे हैं और पचास बातें। मैंने इसलिए उल्लू का पट्टा बोला कि रोज हमारे चारों तरफ अखबार में हम सैकड़ों बातें पढ़ते हैं, उसके बाद भी हमारी आंखें नहीं खुल रही हैं। इसलिए मैंने कहा कि तो जिसकी आंख ने, भाई सौ बार दिन में आप पढ़ते हैं कि समाज में आ, मीडिया के द्वारा धोखाधड़ी हो रही है और इसके बाद भी आपकी आंख नहीं खुली तो उल्लू के पट्टे से भी ज्यादा है, लेकिन वे शब्द मैं बोल नहीं सकता। सामान्य व्यक्ति क्या करता है? सामान्य व्यक्ति क्या करता है, जैसे ही उसने लिखा कि आ, आपका नाम क्या है, तो तुरंत बड़े ईगरली अपना नाम, पता, जन्म पत्री सब कुछ उसको बता देते हैं, जबकि आपको नहीं मालूम कि उस चित्र के पीछे कौन छुपा हुआ है।
बैंक अकाउंट भी सब डाल देते हैं।
हाँ, और एक चीज और बता दूँ, अब तो इस तरह का सॉफ्टवेयर आ गया है, बहुत महँगा होता है लेकिन सॉफ्टवेयर आ गया है जिसकी मदद से बातचीत आप कर रहे हैं, चेहरा किसी और का दिखाई दे रहा है, आवाज किसी और की दिखाई दे रही है। तो आपको क्या गारंटी है कि वही व्यक्ति आपसे बोल रहा है? लेकिन हम में से ज्यादातर ऐसे मूर्ख हैं कि तुरंत हम अपना नाम पता सब कुछ दे देते हैं। यदि उसको नहीं मालूम कि मेरा नाम क्या है, यदि उसको नहीं मालूम कि मैं कौन हूँ, तो क्यों उसने झूठ बोला कि हैदराबाद में मुलाकात हुई थी और क्यों उसने वीडियो कॉल किया? मैं आज आपको बहुत स्पष्टतया कुछ बातें बताना चाहता हूँ जिसके द्वारा न केवल हमारे बच्चों का शिकार हो रहा है, हमारा भी शिकार करने की कोशिश हो रही है और हम में से कई लोग इस, इन शिकारियों के जाल में फंस जाते हैं। प्रभु के वचन से पिछले हफ्ते मैंने आ, ये बात आपको पिछले दो ती, तीन हफ्ते से मैं आपको सुना रहा हूँ। भजन पैंतीस के सात से मैंने पढ़कर सुनाया था, भजन पैंतीस के सात से। अकारण उन्होंने मेरे लिए अपना जाल गड्ढे में बिछाया, अकारण उन्होंने मेरा प्राण लेने के लिए गड्ढा खोदा। अकारण का मतलब ये नहीं है कि उनकी तरफ कोई कारण नहीं है, नो नो, उनकी तरफ से तो जाल बिछाने के लिए कारण है, मेरी तरफ से। अब जैसे इन दिनों आ, हमारे आ, केरल के इलाके में एक हाथी को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वो जाके तमाम हर चीजों को तहस नहस कर रहा है, तो उसके पीछे कारण है जिसलिए कि उसको आ, पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन जब यहाँ प्रभु का वचन कहता है कि अकारण मेरे लिए जाल बिछाया, तो कहने का मतलब यह कि मेरी साइड से कोई कारण नहीं है। यहाँ उस हाथी के साइड से कारण है, इसलिए उसको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आ, जीवन में मेरी तरफ से कोई कारण ना होते हुए भी उन लोगों ने जाल बिछाया है, इसलिए कि उनकी तरफ से कारण है, उनकी ओर से कारण है। एक खास लक्ष्य के लिए वे लोग ये सब कर रहे हैं।
बिल्कुल सही है। मुझे कई लोगों ने ऑलरेडी रिस्पॉन्स भेज दिया है और मुझे बहुत खुशी है कि इस तरह से आम, जो सुन रहे हैं वे लोग ना केवल सोच रहे हैं आम, लेकिन वो लोग जो है उसके बारे में अलर्ट है। मुझे अभी एक इवेंजलिस्ट के बारे में खबर आई है, मैं अभी उसका जवाब देता हूँ या उसके बारे में जितना बताना चाहिए उतना बताता हूँ। तो मेरी तरफ से कोई कारण नहीं है, लेकिन जो जाल बिछा रहा है उसकी तरफ से तो कारण है। क्या कारण है? क्यों एक अनजान व्यक्ति मुझसे झूठ बोलता है कि हैदराबाद में हमारी मुलाकात हुई? इन सब के पीछे एक साइकोलॉजी है और वो साइकोलॉजी ये है कि दुनिया भेड़ियों से भरी हुई है और भेड़िए हर जगह हर तरह का शिकार कर रहे हैं। वे लोग ना केवल बड़ों का शिकार करते हैं, बच्चों बल्कि बच्चों का भी शिकार करते हैं। लेकिन हम बड़े ही इतने नालायक मूर्ख हैं तो हम अपने बच्चों की सुरक्षा कैसे करेंगे? ये बात आज शाम को मैं सभी भाइयों बहनों से कहना चाहता हूँ। हम जो बड़े लोग हैं, हम मूर्खता करते हैं। कोई भी अज्ञान व्यक्ति आपके घर में फोन कर देता है आ, और उसके बाद जो है पचास प्रश्न पूछता है और उल्लू के पट्टों के समान हम जवाब देते हैं। हम ये नहीं जानते कि वो हमारी पूरी बातचीत जो है रिकॉर्ड कर रहा है। ना केवल रिकॉर्ड कर रहा है, वो पूरी जानकारी वो लोग अपने फाइल में नोट कर लेते हैं और इस तरह से नोट की हुई जानकारी एक दूसरे के साथ एक्सचेंज करते हैं, जिससे कि हमारा शोषण किया जा सके। आप पूछेंगे कि कोई व्यक्ति हाय हेलो करके कैसे शोषण कर सकता है? अब उसका जवाब मैं देना चाहता हूँ, लेकिन उसकी पृष्ठभूमि मेरे लिए जाल बिछाया है। हर युग में उस युग की जो भी जानकारी है, जो भी टेक्नोलॉजी है, उसका उपयोग करके दूसरों के लिए जाल डालने का काम लोग करते हैं। एक सरल उदाहरण दिया जाए तो अक्सर बैंकों में लोग पैसा लेकर आते हैं तो अचानक एक व्यक्ति कहता है, अरे भाई साहब वो आपका पैसा गिर गया। वो जमीन पे देखता है तो वहाँ पे सौ के दो नोट पड़े हुए नजर आते हैं और वो उसकी तरफ मुड़ने लगता है। इस बीच जिस आदमी ने कहा था कि सौ के नोट पड़े हुए हैं, वो उसके हाथ से थैला छीन के भाग जाता है। क्यों? जैसे ही हमारी नजर जमीन पे पड़े नोटों पर जाती है तो हमारा मन अलर्ट हो जाता है कि बाप रे, मुझसे गलती हो गई, मुझसे नोट टपक गए, पता नहीं कितना टपक गया होगा। ये सोचने के कारण हम आत्म सुरक्षा भूल जाते हैं और आत्म सुरक्षा जैसे ही भूल जाते हैं वैसे ही हमारे पास जो पैसा है या पैसे का थैला है उससे हमारी पकड़ ढीली हो जाती है और वो लोग छिना के भाग जाते हैं। ये बहुत कॉमन तरीका है, बहुत कॉमन तरीका है, मैंने बहुत बार देखा है। मुझे मेरे फादर ने इसके बारे में पहली बार आगाह किया था, क्योंकि एक बार फादर फंसते फंसते बचे थे तो घर आके उन्होंने बताया। उसके बाद तो आ, जिंदगी में बहुत सारे अवसर आए हैं जब बैंकों में जाता हूं या आता हूं या निकलता हूं तो लोग इस तरह की जालसाजी की कोशिश करते हैं। लेकिन बैंकों की तुलना में लोगों को मूर्ख बनाना इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों में बहुत आसान है। इलेक्ट्रॉनिक माध्यमों में सबसे ज्यादा व्यापक दो माध्यम हैं, एक तो फेसबुक और एक है व्हाट्सएप।
கரெக்டாக பார்ப்பாங்க. நல்லா பார்க்க.
फेसबुक में आप किसी व्यक्ति का चित्र देखते हैं, उस व्यक्ति का नाम पढ़ते हैं, क्या गारंटी है कि वही व्यक्ति है? ऐसा अनुमान है कि फेसबुक पर लाखों प्रोफाइल ऐसे हैं जो झूठे हैं। आप एक व्यक्ति का नाम देखते हैं, एक हैंडसम चित्र देखते हैं या एक सुंदर सी कन्या का चित्र देखते हैं, लेकिन वो झूठा प्रोफाइल होता है। कुछ समय के बाद वो व्यक्ति आपको एक फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजता है। आप बिना सोचे समझे जांच पड़ताल किए हुए फ्रेंड रिक्वेस्ट स्वीकार कर लेते हैं। आपको लगता है कि यह तो कोई आम बात है, लेकिन ऐसा नहीं है। भाई, एक व्यक्ति जिसने अपना चेहरा छुपाकर झूठा प्रोफाइल बनाया है, वो झूठा व्यक्ति क्यों सच बोलेगा? और यदि सच बोलना है तो वो झूठ का सहारा क्यों ले रहा है? झूठ को सच के सहारे की जरूरत नहीं होती है। सच का सहारा चाहिए तो सीधे सीधे सच बोलो। इन सब के पीछे एक कारण और है, वो बताने से पहले एक बात और बता दूं। अक्सर लोगों को फोन कॉल आता है।
फ़ोन कॉल में सीधे सीधे हेलो हेलो हाँ विपिन बोल रहे हो ना? यदि पुरुष की आवाज़ सुनाई देती है तो सीधे विपिन बोल रहे हो ना? तो आपका तो नाम विपिन नहीं है तो आप कहते हैं नहीं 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 मैं जॉनसन सी फिलिप बोल रहा हूँ। हम ऐसे नालायक हैं इस बात को नहीं समझते कि ऑडियो रिकॉर्ड हो रहा है और इसलिए अब उसको ना केवल एक नंबर मिल गया है उसको नाम भी मिल गया है। एक अपराधी आपका नाम और नंबर जब मिल जाता है तो उसके सहारे बहुत कुछ कर सकता है। क्या क्या कर सकता है समय आने पर मैं आपको बता दूँगा। तो वो कहता है सॉरी सॉरी जॉनसन सर, गलती हो गई, आ, मैं विपिन को बुला रहा था, आ, शायद आ, एक नंबर गलत मुझसे दब गया, आखिरी नंबर गलत दब गया, इसलिए आपका नंबर आ गया। आप कहाँ रहते हैं? और हम ऐसे नालायक हैं कि एक अनजान व्यक्ति जिसकी ए बी सी डी हमको नहीं मालूम, जिसकी आवाज पहली बार सुन रहे हैं, जो हिंदुस्तान में कहीं भी हो सकता है, उसको तुरंत बता देते हैं मैं कोच्चि में हूं। तो उसको अब तीन जानकारियां मिल गई, आपका फोन नंबर मिल गया है, आपका नाम मिल गया है और आप कहाँ स्थित हैं ये जानकारी भी मिल गई। और हम में से कई लोग इतने मूर्ख, बल्कि मूर्ख कहने से मुझे संतोष नहीं होता है, मूर्ख उल्लू के पट्टे और नालायक हैं कि जैसे जैसे वो पूछते जाते हैं वैसे वैसे जानकारी देते ही जाते हैं। हम इस बात को नहीं रियलाइज करते कि वे ये इस तरह के जो अज्ञात फोन कॉल है इसमें सब तो नहीं, कुछ तो गलती से आते हैं, लेकिन इनमें से काफी सारे फोन अपराधी लोग करते हैं। और ये अपराधी लोग हम जितनी जानकारी देना चाहते हैं या देते हैं उन सबको नोट करते चले जाते हैं। ऑडियो में तो नोट हो ही रहा है, उसके अलावा भी ये लोग नोट करते चले जाते हैं और जो मिसिंग है वो ऑडियो से वो लोग फिर से रिकवर कर लेते हैं। इस तरह से पांच छह बातें वो पूछने के बाद जो है फिर खत्म हो जाता है। लेकिन इतने समय में उसको जो जानकारी चाहिए वो जानकारी मिल जाती है। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, कभी-कभी एक आध बार रॉन्ग नंबर जरूर लोगों का लग जाता है, लेकिन ज्यादातर रॉन्ग नंबर रॉन्ग नंबर नहीं होते हैं। वे जानबूझकर आपको बुलाते हैं। आज हिंदुस्तान के लगभग पाँच से दस करोड़ नंबर बड़े आराम से बिकाऊ है। मुझे अक्सर नोटिस मिलता रहता है, पाँच करोड़ या दस करोड़ नंबर, बस छह हज़ार रुपया भेज दीजिए, हम ये नंबर आपको भेज देंगे। इस तरह के गैंग है जो नंबर बेचते हैं, इस तरह के गैंग है जो इन नंबरों को खरीदते हैं और खरीदने के बाद ए से लेकर जेड तक एक एक करके इन नंबरों को बुलाते हैं। और जब कोई व्यक्ति बात करता है तो भेड़िए को, मुझे और आपको समझ में नहीं आता है, भेड़िए को यह बात समझ में आ जाती है कि आप किस प्रकार के व्यक्ति हैं। भाई शिकार करना, वो भी धोखे से शिकार करना, वो तो भेड़िए का स्वभाव है। और इस कारण आप जो जवाब देते हैं उससे उसको ये पता चल जाता है कि ये व्यक्ति जो है तेज है या मूर्ख है। इसको भी वो नोट करते चले जाते हैं। लेकिन ये सिर्फ़ एक आरंभ है। इसके बाद धीरे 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 कोई ना कोई कारण बताते हुए इन लोगों का फ़ोन कॉल या इन लोगों के व्हाट्सएप नंबर आने लगते हैं, व्हाट्सएप कॉल आने लगते हैं या व्हाट्सएप संदेश आने लगते हैं। आपने अपनी सारी जानकारी दे दी, जैसे मैंने बोल दिया doctor Johnson C Philip senior citizen हूँ, प्रभु की सेवा करता हूँ, वो नोट कर लेता है। कल को व्हाट्सएप पे संदेश उसका नहीं आएगा, कल को व्हाट्सएप पे किसी कन्या का संदेश आएगा। ध्यान से देखे तो बड़े आकर्षक फ़ोटो वगैरह उसका है और देखने से बिल्कुल कंफर्म है कि कोई कन्या आपको लगा रही है। वो बस उसका मैसेज होता है कि डॉक्टर जॉनसन, मुझे खबर मिली है कि आप काउंसलिंग करते हैं, मैं ज़िंदगी में बहुत कठिन प्रश्न से होकर गुजर रही हूँ, आप मेरी काउंसलिंग करेंगे क्या? यहाँ पर भी मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि हम में से ज़्यादातर लोगों को ये गलतफहमी है कि काउंसलिंग का मतलब है लेक्चर देना, और ब्रदरन लोग तो जहाँ एक लेक्चर की संभावना है वहाँ सौ फिट करने में विश्वास रखते हैं। हम मुँह में लेक्चर लेके पैदा होते हैं और इसलिए हर मूर्ख को लगता है काउंसलिंग, अरे वो तो सिर्फ़ लेक्चर देना, इसलिए मैं काउंसलिंग कर दूँगा।
मैं याद दिलाना चाहता हूँ, जिस तरह से बिना ट्रेनिंग के एलोपैथिक दवा दें तो वो खत, खतरा, बहुत ज़्यादा खतरा पैदा कर सकता है। उसी तरह से बिना प्रॉपर ट्रेनिंग के आप यदि काउंसलिंग करने जाएँगे तो वो किसी व्यक्ति की ज़िंदगी बर्बाद कर सकता है। कम से कम आधा दर्जन केस मैंने देखे हैं जहाँ काउंसलर की मूर्खता के कारण लोगों ने आत्महत्या करने की कोशिश की। एक तो एक पहुँचे हुए काउंसलर जो अपने आप को पहुँचा हुआ समझते हैं, एक बार काउंसलिंग के लिए मुझे भी साथ में ले गए, लेकिन मुझे बोलने नहीं दिया, बस वही वो काउंसलिंग करते चले गए। अगली सुबह पता चला कि जिसकी काउंसलिंग की थी उसने रात को आत्महत्या कर ली है। ये एक एक्चुअल घटना है। इसलिए मैं याद दिलाना चाहता हूँ, कल को यदि कोई व्यक्ति काउंसलिंग के नाम से आपसे संपर्क करता है और यदि आपको काउंसलिंग में ट्रेनिंग नहीं है तो फालतू उसमें ना पड़े, बल्कि कोई ट्रेंड व्यक्ति हो तो उसका नाम बता दें, या कम से कम उसका प्रश्न सुनने के बाद तुरंत जवाब देने के बदले किसी व्यक्ति से चर्चा करें जो काउंसलिंग में ट्रेंड हो। तो ये जो एक बड़ा चक्रव्यूह है जिसमें आपको फंसाने की कोशिश की जा रही है, और प्रभु का वचन साफ-साफ बताता है कि उन्होंने अकारण मेरे लिए जाल बिछाया, मेरी तरफ से कोई कारण नहीं, कारण सिर्फ उनकी तरफ से है, वे लोग मुझे लूटना चाहते हैं। उन्होंने मेरे पैरों के लिए जाल लगाया है। भजन सत्तावन के छह में पहला पद भजन पैंतीस का सात था, ये जो दूसरा पद मैंने बताया भजन सत्तावन का छह है। भजन चौदह पांच के आखिर में लिखा है उन्होंने मेरे लिए फंदे लगा रखे हैं, मतलब एक नहीं तमाम तरह के जाल हैं। ये फंदे हमारे आर्थिक और नैतिक जीवन से लेकर आत्मिक जीवन तक के लिए हैं। भजन 119 के 110 में लिखा है, दुष्टों ने मेरे लिए फंदा लगाया परंतु मैं आपके उपदेशों से नहीं भटका। मतलब उपदेश के मामले में भी हमको गलत रास्ते पर चलाने के लिए लोग फंदा लगाते हैं। फिर से मैं याद दिला दूँ, आपको कोई अनजान व्यक्ति फोन कॉल करता है, व्हाट्सएप संदेश देता है, मूर्खों के समान सारी जानकारी उसको ना दे दें। आपको कोई पहली बार डायरेक्टली वीडियो कॉल लगाता है तो आपके मन में खतरे की घंटी बज जानी चाहिए, क्योंकि किसी व्यक्ति के साथ वीडियो कॉल करना लिटरली उसकी छाती पे जाके बैठने के समान है। मतलब ऐसे व्यक्ति को जिससे आपकी कोई जान पहचान नहीं है। ये क्या है? आज दुनिया में एक बहुत बड़ा नेटवर्क है, आपस में जुड़े हुए नेटवर्क भी हैं, उसके अलावा इंडिविजुअली काम करने वाले लोग भी हैं। ये लोग क्या करते हैं, जब एक व्यक्ति से कांटेक्ट हो जाता है तो उसके बाद किस तरह से उस व्यक्ति का शोषण किया जा सकता है, ये देखते हैं। और मैं याद दिलाना चाहता हूं, इसमें ना पड़ें, ये बहुत बड़ा गोरख धंधा है। अभी और जानकारी देता हूं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आज जो बच्चे प्रभु का संदेश सुन रहे हैं उनसे दो शब्द बोलना चाहता हूं, क्योंकि कल ही मैं खबर पढ़ रहा था कि आज सारे भारत में बच्चों का अति भयानक तरीके से शोषण हो रहा है और इस शोषण में सबसे बड़ा हथियार है मोबाइल। सरकारी आंकड़े कल रिलीज हुए हैं, कल अखबार में आया है, और ये आंकड़े ये बताते हैं कि जो माँ-बाप बिना सोचे समझे, बिना बच्चों को सही भले और बुरे का भेद समझाए, जो माँ-बाप अपने बच्चों को मोबाइल दे देते हैं, इनमें से बहुत सारे बच्चों के लिए बर्बादी का रास्ता खोल रहे हैं। और वो खबर ये थी कि भारत में युवा लोगों के, युवा लोगों से मतलब है 10 साल की उम्र से 30 साल की उम्र तक शोषण के जो केसेस हैं उनमें अधिकतर शोषण मोबाइल के द्वारा हुआ है, या जो लोग शोषण के शिकार हुए हैं इनमें से अधिकतर लोग इसलिए शिकार हुए कि मोबाइल का उपयोग कैसे करना है उनको नहीं मालूम था। एक मिनट, क्या होता है अब इसको समझें।
और इस बात को भी समझें कि बहुत सारे विश्वासी लोग इसमें पड़ जाते हैं, बहुत सारे लोग। सबसे पहले तो सबसे सरल तरीके का शोषण मैं आपको बताता हूँ। फेसबुक पे जाके या किसी व्हाट्सएप ग्रुप में जाके कोई मसीही व्यक्ति देख लेता है कि आप एक मसीही हैं, तुरंत आपको फेसबुक पे या व्हाट्सएप पे एक चैट भेज देते हैं। हाई का जवाब यदि आपने हाई में दिया तो उसके बाद तुरंत हाय हेलो और वहाँ से कुशल मंगल पूछना सब कुछ चलता रहता है। और जब आप थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं तब धीरे से वो अपना पैर आगे रखता है और कहता है, मैं आ, पिछले 25 साल से फलानी जगह प्रभु की सेवा कर रहा हूँ और यहाँ पर पचास अनाथ बच्चों को मैं खाना खिलाता हूँ, आप कुछ मदद कर सकेंगे क्या? आप पचास बच्चों का फोटो भेजने को बोलेंगे तो वो पाँच सौ का भेज देंगे, क्योंकि ये सारे फोटोज झूठे हो, सामान्यतया ये झूठे होते हैं। इवन उस व्यक्ति का चेहरा जो आप देख रहे हैं, संभावना इस बात की है कि वो झूठा फोटोग्राफ है। आजकल मोबाइल पर एक बार आप महीने भर के लिए कनेक्शन ले लेते हैं तो आप असीमित फोन कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप भेज सकते हैं। इस कारण इन लोगों को कोई खर्चा तो आता नहीं है। जिस तरह से भिखारी सुबह से शाम तक सड़क पर बैठकर भीख माँगता है, आज समाज में इस तरह के बहुत सारे लोग हैं जो परिष्कृत तरीके से भीख मांगते हैं। इवेंजलिस्ट के नाम पर, ऑर्फनेज चलाने के नाम पर, बीमारी के नाम पर, दवा दारू के नाम पर, मैयो बाप के कैंसर के नाम पर, इस तरह के पचास तरीके हैं जिसके द्वारा पैसे मांगे जाते हैं। एक ही पत्र को ये लोग कॉपी करके कॉपी करके लोगों को भेजते हैं, इसलिए इनको कोई मेहनत नहीं लगती। सुबह से शाम तक यदि आपने सौ लोगों को पत्र भेजा और उसमें से यदि दस लोग, अनुमान यह है कि सौ को भेजते हैं तो साठ से अस्सी के अस्सी के करीब लोग जवाब देते हैं। मान के चलिए कि सिर्फ दस जवाब देते हैं तो दस मूर्ख फंस गए। इस तरह से वे लोग लिस्ट बनाते जाते हैं, बनाते जाते हैं, बनाते जाते हैं।
हजारों, दस हजारों की लिस्ट बना के रखते हैं और एक दिन इनमें से सौ सौ, दो दो सौ को रिक्वेस्ट भेजते हैं और यदि उसमें से दस लोगों ने भी हजार रुपया भेज दिया तो दस हजार रुपए हो गए, कोई मेहनत नहीं। हर लगे ना फिटकरी, रंग भी चोखा होए। और दिन में दस हजार रुपए के हिसाब से महीने में कितने हो जाएंगे? तीन लाख रुपए, तीन लाख या उससे ज्यादा। आ, एक दिन में हजार हो तो तीस हजार, हाँ तीन लाख रुपए हो जाएंगे। फ्री फंड में तीन लाख रुपए। और ये जो ज्यादातर लोग इस तरह से फंड रेसिंग करते हैं, ये लोग मुश्किल से दसवीं पढ़े होते हैं, कोई अच्छी नौकरी मिल नहीं सकती और महीने में तीन लाख रुपया बना रहे हैं। और इनमें से कई लोगों के बारे में ये देखा गया है कि दस दस बीस बीस अकाउंट, बैंक अकाउंट बना रखे हैं, दस दस बीस बीस मोबाइल ले रखा है। ये एक इन्वेस्टमेंट है और रिटर्न महीने में तीन लाख, साल भर में छत्तीस लाख। ये मैं एक छोटी सी राशि बता रहा हूं। मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूं जो इस तरह से मांग मांग के ब्रदरन दुनिया में जो मांग मांग के करोड़पति बन चुके हैं। तो ये तो हो गया सबसे सिंपल तरीका। भैया यदि प्रभु को देने के लिए पैसा हो तो किसी लुटेरे को काहे को देते हो? ऐसे लोगों को दो जो वाकई में प्रभु की सेवा कर रहे हैं। तो ये तो हो गया धोखे का राउंड वन। अब बच्चे, बच्चों तुम लोग भी याद रखना, जल्दबाजी में कोई काम नहीं करना है। किसी ने मोबाइल पर कोई चित्र लगा दिया तो उसका मतलब ये नहीं है, कोई गारंटी नहीं है कि ये वही व्यक्ति है। किसी ने फेसबुक पर चित्र लगा दिया, कोई गारंटी नहीं है कि ये वही व्यक्ति है। पिछले ही दिनों मेरे सामने एक केस आया था, वो तो बिल्कुल पॉक्सो केस चल रहा है। उसमें लड़के ने अपने आ, चित्र के बदले किसी हैंडसम व्यक्ति का चित्र लगाया और एक लड़की को फंसाया। एक मुझे मालूम है उसने सौ फंसाए होंगे। बच्चों इन चीजों में मत पड़ना। ये जो रिमोट फ्रेंडशिप है, रिमोट दूर से, उसके चक्कर में मत पड़ना। अपने खुद के दोस्तों को संभालना मुश्किल होता है, रिमोट फ्रेंडशिप जो है तुम कैसे मैनेज करोगे जहां तुम उस व्यक्ति की असलियत नहीं जान सकते।
सबसे सरल केस हो गया। इससे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड केस अब मैं आपको बताता हूँ। इससे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड केस कई प्रकार के हैं। एक है जिसमें जैसे पहले दिन जिसने फ़ोन किया था हैदराबाद वाले ने, वो मेरी मान लीजिए सारी जानकारी ले जा, मैं ऐसा मूर्ख हूँ, सारी जानकारी दे देता हूँ। हफ़्ते भर के बाद एक लड़की मुझे बुलाती है। ये सब एक गैंग है, इस बात को याद रखें। ये गैंग कैसे काम करता है ये मैं आपको बता रहा एक लड़की जो है मुझे संदेश देती है। आ, मैंने सुना है कि आप अच्छे काउंसलर हैं, आप आ, मेरी काउंसलिंग करेंगे क्या? हम में से बहुत सारे लोग फंस जाते हैं ये जाने बिना कि भैया एक अनजान व्यक्ति से काहे को एक लड़की काउंसलिंग करवाने के लिए तैयार हो गई है? क्या गारंटी है कि वो अनजान व्यक्ति सही मार्ग निर्देशन देगा? लेकिन हम में से कई मूर्ख उसमें फंस जाते हैं। और पहले तो वो बहुत सरल प्रश्न पूछती है, आ, मुझे आ, मैं प्रभु का वचन कैसे पढ़ूं, आ, उसके अलावा आ, मैं टेम्पटेशन से कैसे बचूं। जब आपका कॉन्फिडेंस जीत लेती है, मैं लड़की का बोल रहा हूं, लड़के भी यही करते हैं, ये बात मैं याद दिला दूँ। एक समय एक ही लिंग के बारे में बोला जा सकता है, इसलिए मैंने लड़की बोला, उसके बदले आप लड़का भी जो है जोड़ सकते हैं। कई पुरुष स्त्रियों से काउंसलिंग के लिए रिक्वेस्ट करते हैं, उसके पीछे भी कहानी यही है। धीरे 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 इंटीमेसी बढ़ती चली जाती है। उसके बाद वो लड़की या लड़का अपने जीवन में होने वाली घटनाओं को बहुत अश्लील तरीके से प्रस्तुत करता है। तब तक आपके मन में जो अलर्टनेस है, खतरे के प्रति जो सावधानी है, वो जा चुकी होती है। आप जो जवाब देते हैं उससे भेड़िया समझ जाता है कि ये व्यक्ति अब हमारी कस्टडी में आ चुका है। इसके बाद फिर आपसे वो प्रश्न पूछते हैं, और ऐसे उल्लू के पट्टे बहुत हैं जो उन प्रश्नों का जवाब दे देते हैं, ये नहीं जानते कि ये सब रिकॉर्ड हो रहा है।
दो घटनाएँ मैं आपको विशेष बताना चाहता हूँ। एक लड़की जिसको मैं अच्छी तरह से जानता हूँ, उसके जीवन में वो बहुत अकेली थी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन याद रखें, यदि लड़की या लड़का अपने जीवन में अकेलेपन से होकर गुजरता है तो इसके लिए उसके माँ-बाप जिम्मेदार हैं। ये माँ-बाप की जिम्मेदारी है कि जब बच्चा जब तक आपके साथ है तब तक आप उसके मित्र रहें। उसके बाद भी होना है, लेकिन जब तक वो आपके साथ है मित्र रहें, क्योंकि अकेलेपन का शोषण तो बहुत होता है। ये मैं जिस लड़की की बात कर रहा हूं, किसी लड़के से दोस्ती हो गई, खूब हाय हेलो ओ हो हो, और ये सब लौंडे नंबर वन धोखेबाज, ये जानते हैं कि किस तरह से बातचीत करनी है। कर करके टेक्स्ट चैट से धीरे धीरे वीडियो चैटिंग पर आ गए। वीडियो चैटिंग के बाद जो है दोस्ती इतनी बढ़ गई, इतनी बढ़ गई कि एक दिन उसने चैलेंज किया कि तू सचमुच में मेरी दोस्त है तो तू जो कपड़े पहने हैं वो जैसे मैं कर रहा हूं उतार के दिखा, और उसने अपना शर्ट उतार के दिखाया। ये मूर्ख लड़की, स्टूपिड लड़की, उसको क्या लगा कि ये खेल है। ये खेल नहीं, शिकार है। उसने भी अपना ऊपर का कपड़ा उतार दिया। वो लड़का, उसने कहा कि मैं वाकई में मैं मानता हूं कि तुम जो है मेरी वफादार दोस्त हो। लेकिन यदि कोई व्यक्ति अपना संतुलन इतना खोल देता है, यदि कोई लड़की या कोई पुरुषों के साथ भी ऐसा होता है, स्त्रियां भी यही करती हैं, ये वो लोग समझ जाते हैं कि यदि सामने वाला अपना संतुलन इतना खो गया है तो अब बाकी भी खो देगा। एग्जैक्टली ऐसा ही इस लड़की के साथ हुआ। अगली बार उसने क्या किया, अपना पूरा धड़ जो है उसको नंगा करके दिखा दिया, लड़की ने भी दिखा दिया। उस लड़की को नहीं मालूम था कि ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है। मैं एक ब्रदरन लड़की की बात बोल रहा हूं। उसके बाद क्या हुआ, उसको उन्होंने ले जाके इंटरनेट पे डाल दिया, लाखों लोगों ने देखा। ये एक घटना नहीं है, ब्रदरन सर्कल में एक घटना नहीं है। यदि आप पूछेंगे कि ये कहाँ की घटना है, क्या है, ये एक घटना नहीं है। मैंने एक घटना के रूप में प्रेजेंट किया, एक घटना नहीं, सारे इंडिया में इस तरह की घटनाएं ब्रदरन लड़कियों के साथ हो रहा है, ब्रदरन लड़कों के साथ हो रहा है।
अभी पिछले ही दिनों की एक बात है, एक ब्रदरन इवेंजलिस्ट इस तरह से बातचीत में लगे रहे, वो भूल गए अपने आप को और वो ये भूल गए कि ये सब रिकॉर्ड हो रहा है। फाइनली सब रिकॉर्डिंग करने के बाद जब उस गैंग की तरफ से पत्र आया कि देखिए आपका ऑडियो है, आपका वीडियो है और इस कारण तुरंत इतना पैसा दीजिए। मैं इस समय जिस इवेंजलिस्ट की बात कर रहा हूं, एक लाख रुपया देकर उसने अपना पिंड छुड़ाया, लेकिन ये गैंग छोड़ते नहीं है। एक बार छोड़ दिया, कल को ये फिर से आएंगे, क्योंकि वो कहेंगे कि हमने सब कुछ नष्ट कर दिया है। बदमाश प्रमाण को क्यों नष्ट करेगा? जो लुटेरा है वो लूट, लूटने की संभावना को क्यों नष्ट करेगा? प्रिय भाइयों, प्रिय बहनों, कोई भी अज्ञात व्यक्ति ऑडियो कॉल करे, वीडियो कॉल करे, याद रखें अज्ञात व्यक्ति को आपसे क्या लेना देना। हो सकता है आपका ही जान पहचान का व्यक्ति हो, जान पहचान का व्यक्ति हो तो सामान्यतया यदि वो नंबर व्हाट्सएप पे है तो आप व्हाट्सएप पे एक संदेश भेज सकते हैं कि आप कौन हैं, या एसएमएस पे एक संदेश भेज सकते हैं आप कौन हैं, क्यों मुझसे बात करना चाहते हैं। मैं इसलिए ये कह रहा हूं कि इस तरह से अज्ञात कॉल्स की संख्या बढ़ रही है। दस-दस करोड़ फोन नंबर प्रतिदिन बेचे जा रहे हैं। बस छह हजार रुपए की बात है, दस करोड़ नंबर आपको सीडी पर या पेन ड्राइव पर वो लोग दे देंगे। और इस तरह के दस हजारों गैंग हिंदुस्तान में हैं। वो मैं अभी बताता हूं क्यों मैं कह रहा हूं दस हजारों गैंग हैं। और अब तो मसीही जगत में भी इस तरह के लोग हैं जिनका एकमात्र लक्ष्य लोगों का गुडविल उपयोग करके उनको लूट लेना है। कल के अखबार में खबर आई थी कि पुलिस ने राजस्थान और पंजाब में छापा मार के लगभग डेढ़ हजार लोगों को गिरफ्तार किया है जो इस तरह के कामों में लगे हुए थे। ये सब बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड गैंग है।
और ये सब जो है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और पंजाब के गांवों से चलते हैं। एमपी, यूपी, राजस्थान और पंजाब में कई गाँव ऐसे हैं जहाँ यदि हज़ार परिवार हों तो 800 परिवार इस तरह के कामों में लगे हुए हैं। सब एक दूसरे की मदद करते हैं कि आओ सब मिलके लूटे वाला हिसाब है वहाँ। कल अखबार में जो सैकड़ों मोबाइल उन लोगों से बरामद किए गए थे, उसके भी फ़ोटो आए हैं। एक एक घर में पाँच पाँच छह छह जवान एक साथ बैठकर दस दस बीस बीस तीस तीस मोबाइल्स पर कंटिन्यूअली चैटिंग कर रहे हैं, मैसेज भेज रहे हैं, ऑडियो भेज रहे हैं, लोगों को फांस रहे हैं, उनका वीडियो, आपत्तिजनक वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। और आपत्तिजनक वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद उनको ब्लैकमेल कर रहे हैं। लड़कों को घर से भगा के ले जा रहे हैं, लड़कियों को घर से भगा कर ले जा रहे हैं, लड़कों को ड्रग ड्रग की तस्करी में लगा दिया जाता है, लड़कियों को वेश्यावृत्ति में बेच दिया जाता है। ये सारे हिंदुस्तान में हो रहा है। और इस कारण प्रिय भाइयों और बहनों, प्रभु के वचन से इस बात को हम समझें और चारों तरफ़ जो हो रहा है उससे इस बात को समझें कि जैसे जैसे विज्ञान और टेक्नोलॉजी डेवलप होती चली जा रही है, वैसे वैसे अपराधियों के तरीके और अधिक परिष्कृत होते जा रहे हैं। अपराधियों के तरीके और अधिक परिष्कृत होने के साथ साथ अपराध करना बहुत आसान हो गया है। किसी जमाने में अपराध करना होता था तो बाकायदा सड़क पे जाके लोगों को पकड़ के मार पीट के लूटना पड़ता था। अब आराम से एक कमरे में बैठ के आठ दस जवान पच्चीस तीस मोबाइल के द्वारा एक दिन में सैकड़ों लोगों को, हज़ारों से संपर्क कर सकते हैं, सैकड़ों लोगों को लूट सकते हैं और लूट रहे हैं। अभी मैंने एक प्रचारक का बताया था जिन्होंने एक लाख रुपया देके पिंड छुड़ाया था। बहुत सस्ता छूट गया वो आदमी, लेकिन मुझे ये नहीं मालूम कि उन लोगों ने प्रमाण नष्ट किया है या नहीं किया है। नष्ट नहीं किया है तो वो नहीं छूटा, अभी और फंसेगा, तब तक फंसा रहेगा जब तक वो पुलिस के पास नहीं जाता है। मेरे कई साथी काउंसलर लोग इस तरह का उदाहरण मेरे साथ शेयर करते रहते हैं। बच्चे लोग इसे जरा ध्यान से सुने, माँ बाप भी ध्यान से सुने। घटना इस तरह की है।
एक करोड़पति औरत, पति की मृत्यु हो गई, बस एक ही लड़की है, आकर्षक है। उसको जब वो कॉलेज में पढ़ रही थी, किसी एक दोस्त ने किसी एक पार्टी में ले जाने के लिए, पार्टी के लिए इनवाइट किया, पार्टी में ले गए। उसके बाद पार्टी में खूब जम के उन्होंने उत्सव वगैरह मनाया, सब कुछ किया, चले गए। उसके एक हफ़्ते के बाद उसकी माँ को बहुत ही आपत्तिजनक तरीके के चित्र उस लड़की के मिले। वीडियो नहीं, सिर्फ़ चित्र। वीडियो भी मिलते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ़ चित्र मिले। वो हैरान हो गई कि बाप रे, मेरी प्यारी लड़की इस तरह का कार्य कर सकती है क्या? डर गई, अकेली औरत। उसने पूछा उन लोगों से, मैं क्या करूँ? तो उन्होंने कहा, एक लाख भेजो। करोड़पति थी, एक लाख भेजा। हफ़्ते भर के बाद रिक्वेस्ट आ गया दो। उसके एक हफ़्ते के बाद जो है वो हो गया पाँच। एक बात उसको समझ में आ गई कि ये एक ऐसा गड्ढा है जिसकी कोई पेंदी नहीं है, उसमें गिरते चले जाओ तो कभी नहीं रोकेंगे। तो आज तीन बार में जो है एक, दो, पाँच लाख हो गया, कल को वो जो है पचास लाख भी मांग सकते हैं। जब तक मैं बर्बाद ना हो जाऊँ तब तक ये मांग सकते हैं। ये लोग मुझसे या मेरी बेटी से कोई भी क्राइम भी करवा सकते हैं। क्यों? इसलिए कि समाज की लज्जा के कारण मैं अपनी बेटी की सुरक्षा की कोशिश करूँगी, क्योंकि बेटी के जो चित्र भेजे हैं ये तो बहुत ही आपत्तिजनक चित्र हैं। लेकिन एक, दो और पाँच देने के बाद वो समझ गई कि खतरनाक है। उसने काउंसलर से, सबसे पहले थे काउंसलर से कांटेक्ट किया, मेरा ही मित्र है, मेरा ही शागिर्द है। उसने उन चित्रों को दिखाने को बोला। जब इस बहन ने, बहन से मेरा मतलब ब्रदरन नहीं है, महिला से, जब इस बहन ने वो चित्र दिखाए तो उस काउंसलर ने सर पीट लिया। उसने कहा कि ये असली चित्र नहीं है, आपकी बेटी जिस पार्टी में गई थी उस पार्टी में जानबूझकर आपकी बेटी के सैकड़ों चित्र ले लिए गए होंगे मोबाइल से।
चित्र तो हर कोई लेता है और इसलिए उसने ध्यान ही नहीं दिया होगा। उसके बाद उन चित्रों को उसमें से चेहरा लेकर अश्लील चित्रों के ऊपर फिट करके तुमको भेजा गया है। उसके बाद फिर मेरे मित्र के पुलिस में कांटेक्ट है, उसने पुलिस से जो है मिलवा दिया और पुलिस ने उस पूरे गैंग को अरेस्ट कर लिया। उस गैंग को पता भी नहीं चला कि किसने शिकायत की थी। साइबर क्राइम वाले इस बात का ख्याल रखते हैं कि आप सुरक्षित रहें। ये सब मैं इसलिए बताना चाहता हूँ कि हम में से ज्यादातर माँ बाप इन बातों को नहीं जानते, बल्कि हम खुद मूर्खों के रूप में इस तरह के जाल में फंसते हैं और इसलिए हम अपने बच्चों को सतर्क नहीं कर पाते हैं। कई माँ बाप तो ऐसे हैं कि जो बच्चे पैदा होते ही मोबाइल पकड़ा देते हैं। ये तो प्रभु की दया है कि वे डॉक्टर से अनुरोध नहीं करते कि पैदा होने के पहले ही उसको दे दिया जाए बच्चे को। बच्चे को कभी जो है ये बताया नहीं जाता कि बेटा इसके उपयोग के लिए भला या बुरा है, ये सोच के ही उपयोग करना। सवाल यह है कि पाँच साल के बच्चे को मोबाइल क्यों देना है? आप कहेंगे कि जनरल नॉलेज बढ़ती है। अरे दुनिया में जनरल नॉलेज के पचास तरीके हैं, मोबाइल नहीं है, बल्कि आप उसकी बुद्धि को कुंद कर रहे हैं। हम में से ज्यादातर माँ बाप बिना जरूरत के बच्चों के गले मोबाइल डाल देते हैं और बाद में वो मोबाइल उनके गले पड़ जाता है। बच्चों, तुम में से जो लोग संदेश सुन रहे हैं, तुमको यदि कोई अनजान व्यक्ति संदेश देता है, जवाब मत देना। माँ बाप को बताना जरूरी है। यदि तुम्हारे माँ बाप ऐसे हैं जो तुमको ही डांट लगाएँगे, तो फिर तुम्हारी मजबूरी है, तुम उस व्यक्ति को ब्लॉक कर दो। अनावश्यक चैटिंग में मत जाना। अनावश्यक चैटिंग के द्वारा प्रतिदिन दस हजारों में जिंदगियाँ बर्बाद होती हैं, दस हजारों में जिंदगियाँ बर्बाद होती हैं। माँ बाप को बताना चाहता हूँ, हमारे बच्चे बर्बाद हो रहे हैं। यदि वो इग्नोरेंस या अज्ञान के कारण बर्बाद हो रहे हैं, हमारी गलती है।
जब माँ बाप इस तरह की मूर्खता कर रहे, जब एक प्रचारक जो है वो अनावश्यक रूप से फंस गया, एक लाख देके उसने पिंड छुड़ाया, तो आप सोच लीजिए कि हम ये अनावश्यक बातचीत के लिए जाते हैं, क्यों करते हैं? और जब हम करते हैं तो अपने बच्चों को कहाँ से अकल की बात बताएँगे? माँ बाप ही वही मूर्खता कर रहे हैं। तो चाहे मसीही जगत में लोग आपसे भीख मांगने के लिए आपसे संपर्क करते हों या लूटने के लिए करते हों, सावधानी बीमारी से बेहतर है। सावधान रहें, इसमें फंसे नहीं। बच्चों को ये बताएँ कि उनके सर्वोत्तम मित्र उनके माँ बाप हैं और उनको कोई भी परेशानी हो माँ बाप को बताएँ। ये भावना उनके मन में पैदा करना जरूरी। बच्चों, दुनिया बहुत खतरनाक है। तुमको लगता होगा कि मैं लास्ट मिनट पे अपने आप को बचा जाऊँगा, बचा जाऊँगी। इस तरह से जो भी सोचता है, ऐसे दस हजारों हैं जो प्रतिदिन जिनकी जिंदगी बर्बाद हो रही है। भाई बहन, मैं वो पद फिर से बता दूँ, भजन चौदह का पांच, भजन पैंतीस का सात, सत्तावन का छह, एक सौ उन्नीस का एक सौ दस। ये पद इस बात को साफ साफ बताते हैं कि दुनिया हर तरह से हमारे लिए फंदा फैला रही है, जाल बिछा रही है। बच्चों, उसमें मत फंसना। माँ बाप बच्चों को ये पद याद दिलाएँ, इन विषयों के बारे में अच्छी तरह से जानकारी दें। इन बातों को समझने के लिए, अपने जीवन में व्यवहार लाने के लिए प्रभु हम में से हर व्यक्ति की मदद करे।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।